हे गाइस, सो आज की वीडियो में मैं सबसे Saste makeup products के साथ अपना makeup करने वाली हूँ और ये makeup यूज़ करने वाली हूँ जो कि है रुपीज़ 200 और 300 के बीच में। So let's start this video. तो सबसे पहला प्रोडक्ट जो मैं यूज़ करने वाली हूँ वो है ये फाउंडेशन। ये है स्विस ब्यूटी का एयर ब्रश फाउंडेशन। बहुत अच्छा फाउंडेशन है, काफ़ी लंबे समय तक आपके makeup को टिका के रखता है और आप देख सकते हो काफ़ी अच्छा ग्लो इफेक्ट भी आएगा इससे। सो, इसको यूज़ करने के लिए हमेशा मैं यूज़ करती हूँ एक डैम ब्यूटी ब्लेंडर, मतलब ना ज़्यादा गीला ना ज़्यादा सूखा, एक आ, मतलब बेसिकली एक पानी से धोआ हुआ ब्यूटी ब्लेंडर आपको यूज़ करना है और उसको बस इस तरह से दबा दबा के आपको लगाना है। हमेशा याद रखिएगा कि आपको इसको ऐसे घसीटना नहीं है अपने फेस के ऊपर, हमेशा आप आपको इसको दबा दबा के इस तरह से लगाना है। और देखिए सब कुछ कैसे गायब कर दिया इस ब्यूटी ब्लेंडर ने। आप देख सकते हो इस तरफ कितने ज़्यादा पिगमेंटेशन है, डार्क स्पॉट्स है और ये साइड एकदम से फ्लॉलेस हो गई है। मैंने सिर्फ फाउंडेशन लगाया है, इससे पहले मैंने एक नॉर्मल मॉइस्चराइज़र या फेस क्रीम लगाई थी। तो आपके पास कोई भी फेस क्रीम और मॉइस्चराइज़र है आप वो लगा सकते हो। जल्दी से दूसरी तरफ भी फाउंडेशन अप्लाई कर लेती हूँ। जो फाउंडेशन मैं यूज़ कर रही हूँ उसका शेड है ज़ीरो फोर गोल्डन बेज, अगर किसी को शेड के बारे में कुछ जानना है तो। ये फाउंडेशन एक हाई एंड फाउंडेशन की तरह परफॉर्म करता है, आप देख सकते हो बिल्कुल ज़्यादा फ्लॉलेस फिनिश इसने दे दी है, कोई भी दाग धब्बा पिगमेंटेशन अभी आपको नहीं दिख रहा है। So yeah let's move on to next step, वो है कंसीलर। तो मैं यहाँ यूज़ कर रही हूँ स्विस ब्यूटी का कंसीलर। आप देख सकते हो ये पूरा ख़त्म हो चुका है। I love this product so much और मैं इसको सिर्फ अपने अंडर आई एरिया पे अप्लाई करूँगी इस तरह से और इस तरह से आईज़ के ऊपर भी अप्लाई कर लिया। इसके अलावा अगर आपके फेस में कोई बहुत ज़्यादा डार्क you know दाग है, कोई पिगमेंटेशन है, कोई मार्क है तो आप उसके ऊपर भी अप्लाई कर सकते हो। ऑल्दो ये वाला जो मैंने फाउंडेशन अप्लाई किया है इससे ऑलमोस्ट सारे दाग धब्बे सब गायब हो गए हैं। अगर आपको प्रोडक्ट्स के लिंक चाहिए तो वो मेरी डिस्क्रिप्शन में है, याद रखिए आप वहाँ से देख सकते हो, डायरेक्ट लिंक आप बाय कर सकते हो। इसको भी ब्यूटी ब्लेंडर से मैंने इस तरह से दबा दबा के ब्लेंड कर लिया। ये कंसीलर मैंने अपनी शेड से थोड़ा सा डार्क लिया है, अगर आपने देखा होगा ये लाइट नहीं है बिकॉज़ मुझे दाग धब्बों को छुपाना था। अगर मुझे दाग धब्बों को छुपाना नहीं होता है और मुझे सिर्फ फेस को हाईलाइट करना होता है तो मैं लाइट कलर का कंसीलर लूँगी। ये कंसीलर मैंने डार्क इसलिए लिया बिकॉज़ मुझे, मुझे dark dark spots, dark circles इन सबको छुपाना है तो थोड़ा सा डार्क कंसीलर ही अप्लाई करना है। अब मैं यूज़ कर रही हूँ ये Faces Canada का कॉम्पैक्ट पाउडर, ये सारा makeup सेट करने के लिए बिकॉज समर्स और मानसून में तो makeup सेट करना इज़ वेरी वेरी इंपॉर्टेंट।
इसको बस पाउडर ब्रश में ऐसे लगाया, एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को टैप ऑफ किया, निकाल दिया और बस इसे हल्का हल्का दबा दबा के सेट कर लिया। ये करने से आपका makeup लंबे समय तक तो टिकता ही है और साथ में इसके ऊपर कोई क्रीजेज और ये सब नहीं आता है। और अगर आपकी ऑयली स्किन है तो आप लूज़ पाउडर भी लगा सकते हो, कॉम्पैक्ट पाउडर भी लगा सकते हो, बट आपको ज़रूर एक दो बार तो makeup सेट करना ही पड़ेगा। नेक्स्ट मैं अप्लाई कर रही हूँ ब्लश और ये है ब्लू हेवन का ब्लश। इसमें ब्लश के साथ एक हल्का सा ड्यूईनेस भी है, मतलब कि थोड़ी सी चमक है। तो अगर आप highliter स्किप भी करना चाहो तो इस ब्लश में मतलब थोड़ा सा आपको शाइन दिख ही जाएगा। ब्लश ब्रश पे इस तरह से मैंने प्रोडक्ट लिया, एक्स्ट्रा प्रोडक्ट को टैप ऑफ किया। बड़ा लाइट और नेचुरल सा शेड है और मैं आपको शेड नेम बता देती हूँ। ये है डायमंड ब्लश ऑन या and the shade is 502। मतलब मुझे पिंक और एकदम रेड रेड ब्लश अप्लाई करना अच्छा नहीं लगता है, तो अगर आपको भी मेरी तरह light peaches peach natural shade पसंद है तो ये आप अप्लाई कर सकते हो, because pink और रेड ना बहुत ज़्यादा गंदा दिखता है, बिल्कुल भी नेचुरल नहीं दिखता है। तो मैंने इस तरह से ब्लश अप्लाई कर लिया। सारे प्रोडक्ट्स के नाम और लिंक जो हैं वो आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, सो वहाँ से ज़रूर चेक कर लीजिएगा। उसके बाद मैं अप्लाई कर रही हूँ highliter. अगर आप चाहो तो आप स्किप भी कर सकते हो, but I like to apply highlighter. और ये है ग्लैम 21 का highliter. ये फोर इन वन highliter है, मतलब इसमें आपको चार शेड मिल जाते हैं, चारों ही मतलब चमक है, highliter है। बट एक highliter ले लिया तो आप मतलब जितने भी घर में लोग हो आप सब अप्लाई कर सकते हो, because इसमें हर स्किन शेड के हिसाब से ये लाइट स्किन टोन वालों के लिए है, ये जिनकी स्किन थोड़ी सी मीडियम टू डीपर शेड में है, ये दोनों शेड उनके लिए हैं। और अब आप देखना इस highliter का मैजिक। ओके लेट्स सी। ये बहुत सुंदर शाइन दे देता है और मतलब कोई भी highliter जो इतना सस्ता हो इतना सुंदर शाइन नहीं देता है, और वो भी चार कलर्स में आता है। तो जिस दिन मेरा मन होता है कि मैं ज़्यादा हैवी हैवी makeup ना करूँ आइज़ में, तो मैं नॉर्मल सा ये highliter लेके वही लगा लेती हूँ, तो बहुत सुंदर सा सटल सा शाइन आ जाता है। इसको मैं अपने चिन एरिया और नोज़ में भी लगाती हूँ, सो that nose भी थोड़ा शाइन करे और पॉइंटेड दिखे, तो वो बहुत अच्छा लगता है। तो अब जल्दी से कर लेते हैं अपना आई makeup, और उसके लिए मैं यूज़ कर रही हूँ ये मास कॉस्मेटिक का आई शेडो पैलेट। इनके इतने सस्ते और सुंदर आई शेडो पैलेट्स हैं, मतलब बहुत सारे हैं, आप कोई भी चूज़ कर सकते हो। ये मेरा फेवरेट है because इसमें आ, सारे शेड्स हैं जो आप वेस्टर्न वेयर, इंडियन वेयर के साथ पहन सकते हो। ऑल्सो इनका ये वाला जो शेड है शिमर वाला। आप देख सकते हो मैंने कितना ज़्यादा यूज़ कर चुकी हूँ। बहुत सुंदर है, बहुत सुंदर सा शिमर देता है ये और बहुत अफोर्डेबल भी है। So why not to try Mars के eye shadow palette, they are really really good. तो मैं अप्लाई कर रही हूँ एक लाइट सा ये लेवेंडर कलर बिकॉज मुझे ज़्यादा हैवी आई मेकअप नहीं करना है, बट मैं आपको दिखाना चाहती हूँ कि इसका पिगमेंट कैसा है। So I am taking these two shades and I hope it is in focus. Look at the shine. And मैं ये मैट शेड भी आपको ट्राई करके दिखाती हूँ। मतलब पिगमेंट तो बहुत ही ज़्यादा सुंदर है इनका, और साथ में साथ इतना सस्ता, मतलब मैंने कभी आज तक नहीं देखा था कि इतना सस्ता आई शेडो पैलेट। दैट्स वाई मुझसे काफ़ी लोगों ने मांगा मेरे घर में ये वाला, बट मैंने किसी को भी नहीं दिया बिकॉज़ इसका जो you know pigmentation है, इसका जो कलर है, ये बहुत सुंदर है। जितना डीप ये हाथ में दिख रहा है उतना ही डीप ये आईज़ में भी दिखता है। ऐसा नहीं है, मतलब कई आई शेडो इसमें बहुत सुंदर लगते हैं, बट जब आप उनको हाथ में लगाते हो वो एकदम से गंदे दिखते हैं, मतलब हल्का सा रंग आता है उनका, बहुत हल्का सा शेड आता है। बट ये वाले ऐसे नहीं है, इनका शेड काफ़ी अच्छा आता है। सो आई हाईली रिकमेंड. आप बहुत सारे ऑप्शन हैं इनके आई शेडो पैलेट्स में, आप ज़रूर ट्राई करिए, देखिए, और इस वाले का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। सो, मैं ले रही हूँ ये हल्का सा लेवेंडर कलर और इसको लगा रही हूँ अपनी आईज़ पे इस तरह से। बहुत हल्का लगा रही हूँ मैं बिकॉज़ मैं पॉप ऑफ कलर लगा लूँगी एक blue, so that you can see कि कितना सुंदर है ये। बिल्कुल हल्का सा मैंने लेवेंडर लगाया है। एंड उसके बाद मैं ब्लू कलर का टॉप पहना है, so I was thinking to go with the blue, और ये हल्का सा शिमर वाला ब्लू है। मैं इसको inner corner of the eyes में लगाऊंगी इस तरह से, बहुत हल्का सा लगाऊंगी because I am really not in mood to apply heavy makeup. But ये वाले आई शेडो पैलेट से ना हम जब अब फेस्टिव कंटेंट आएगा तो बहुत सारा कंटेंट शूट करेंगे, तब आप देख सकते हो कि मैं इसको कितना ज़्यादा यूज़ करूँगी और बहुत सारे आई कलर लुक्स हम इसमें शूट कर सकते हैं। ओके, सो उसके बाद मैं लगा रही हूँ आईज़ में आईलाइनर, और ये है लव कलर बार का, बहुत सुंदर है। हमेशा आईलाइनर लगाते टाइम ना ये ध्यान रखिए कि जो आईलाइनर का टिप है ना वो आपके हाथ के पास होना चाहिए, ठीक है। बहुत ऐसा आईलाइनर मत लीजिए कि जिसका आईलाइनर का टिप यहाँ है और आपके हाथ से वो बहुत ज़्यादा दूर है। I will show you for an example.
अगर मेरे पास ये वाला आईलाइनर है तो इसमें और इसमें क्या फ़र्क है, बिकॉज जब मैं इसको पकड़ूंगी मैं यहाँ से पकड़ूंगी, ठीक है, तो ये टिप से मेरा हाथ जो है वो काफ़ी दूर हो जाता है। तो जब मैं इसको अप्लाई करती हूँ तो चांसेस हैं कि मेरा हाथ काफ़ी ज़्यादा हिलेगा, शेक करेगा और ये आईलाइनर जो है वो सुंदर नहीं दिखेगा। तो हमेशा ये टिप याद रखिए जब भी आप आईलाइनर बाय करते हो, ये टिप बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा। हमेशा आपको आईलाइनर और आईलाइनर का टिप और आपके हाथ में ज़्यादा डिस्टेंस नहीं होना चाहिए, सो दैट आपका हाथ जो है वो कंट्रोल कर सके इस टिप को, ताकि आपका आईलाइनर जो है वो बहुत अच्छा लगे। सो, मैं आईलाइनर अप्लाई कर रही हूँ, ये है लव कलर बार का। सो गाइज, आईलाइनर मैंने लगा लिया है दोनों आईज़ पे, होपफुली बराबर का लगा है। बहुत मेहनत लगती है एक आईलाइनर लगाने के लिए। ऑल्दो अगर आपको आईलाइनर के ऊपर भी ट्यूटोरियल चाहिए तो आप मुझे बता देना कमेंट्स में, I'll make a good video on how to apply eyeliner. मैं लगा रही हूँ काजल, बहुत हल्का सा लगा रही हूँ, बट uh, मैं बता रही हूँ आपको कि ये Faces Canada का जो काजल है ये काफ़ी ज़्यादा सस्ता है और बहुत ज़्यादा स्मूथ है। ओ गॉड, टूट गया, इतना स्मूथ है। बट आप इसको हाथ में मत लगाइए, just apply it on your in your eyes. मैंने अपर लैशेस में अपर आईलिड पे लगाया है बेसिकली, मैंने लोअर आईलिड पे नहीं लगाया है बिकॉज क्या बट uh, अगर आपको एक आईलाइनर चाहिए अच्छा और अफोर्डेबल तो आप ये वाला Faces Canada का आईलाइनर यूज़ कर सकते हैं। बहुत अच्छा है, फैलता बहुत कम है और मेरा अब तक का ये गो टू आईलाइनर है after trying so many eyeline sorry kajals. And for mascara मैं रिकमेंड करूँगी ये मास कॉस्मेटिक का मस्कारा। आप देख सकते हो ये रोज़ गोल्ड और ब्लैक वाला है। बहुत सारे आते हैं, मतलब कोई और मुझे इतना पसंद नहीं आता, स्पेशली मुझे ये बहुत पसंद आता है बिकॉज इसका वॉन्ड बहुत अच्छा है और इसके वॉन्ड में ना एक कर्ल सा बना हुआ है, अगर आप देख सकते हो तो इस तरह से। तो ये कर्ल को आप ऊपर वाली साइड रख के फिर अगर अपने आई लैशेस को कर्ल करोगे तो बहुत अच्छा लिफ्ट मिलता है। सो, इतने कम प्राइस में इतना अच्छा मस्कारा मिलना इज़ रियली गुड डील। तो अगर आप भी कोई अच्छा मस्कारा ढूंढ रहे हैं then this is for you, link description में है, दोबारा बता रही हूँ। सो, चलते हैं अब अपने लास्ट स्टेप की ओर, वो है लिपस्टिक। सो, लिपस्टिक ना मैंने बहुत सारी ट्राई की हैं जो कि बहुत सस्ती आती है, बट सबसे बेस्ट लिपस्टिक, क्योंकि मुझे लिक्विड लिपस्टिक्स ही ज़्यादा पसंद है, मुझे क्रीम लिपस्टिक्स उतनी पसंद नहीं है बिकॉज ऑब्वियसली वो ट्रांसफ़र हो जाती हैं सस्ती वाली स्पेशली। सो मुझे ये वाली लिक्विड लिपस्टिक बहुत पसंद है। ये स्विस ब्यूटी की शेड है ज़ीरो फोर स्क्वीज़ मी पिंक और लुक एट द कलर. ये इंडियन वेयर और वेस्टर्न वेयर दोनों के साथ बहुत अच्छी लगती है। सो, अगर आपको भी एक लाइट पिंकिश न्यूड लिपस्टिक पसंद है लाइट कलर की, तो आप इसको ज़रूर ट्राई कर सकते हैं।
तो बताओ कैसा लगा ये वाला लिपस्टिक शेड। और मैं जल्दी से जाके थोड़ी एसेसरीज़ पहन के आती हूँ एंड आपको फाइनल लुक दिखाती हूँ। So guys this is the final look. I hope you like this look. और आप मुझे कमेंट्स में बताओ आपको ये लुक कैसा लगा, और इतने सस्ते makeup products के साथ भी अगर आप ऐसा लुक अचीव कर सकते हो तो और क्या ही चाहिए। And moreover it's not about the makeup products, it about it is about कि आप makeup को किस तरह से करते हो, कितना टाइम लगा के, कितनी हैप्पीली करते हो और कितना सीख के करते हो। अगर आपको makeup के बारे में भी कुछ और पूछना है, कुछ और जानना है, कोई और वीडियो देखनी है तो आप वो मुझे कमेंट सेक्शन में बताएं। और अगर आपको कोई डाउट है तब भी आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ लें, मैं आपके रिप्लाईज़ का ज़रूर आंसर करूँगी। तो चलिए मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.